सेवा जोहार साथियों, लेकर आया हूं आप सभी के लिए एक बार फिर से गोंडी भाषा सीखने के लिए एक और नया वीडियो। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए साथियों, वीडियो शुरू करते हैं। हिंदी का हमारा सबसे पहला शब्द है काम करो। काम करो को गोंडी भाषा में बूतो किम, बूतो किम कहते हैं। इसी तरह दूसरा हिंदी का शब्द है काम मत करो, जिसे गोंडी भाषा में बूतो केमा कहते हैं। हमारा अगला हिंदी का शब्द है इधर आ, जिसे गोंडी भाषा में हिक्के वड़ा, हिक्के वड़ा इस तरह से कहते हैं। इसी तरह दूसरा हिंदी का शब्द है इधर मत आ या इधर मत आओ, जिसे गोंडी भाषा में हिक्के वाइमा, हिक्के वाइमा इस तरह से कहते हैं। हमारा अगला शब्द है बताइए या फिर बताओ, जिसे गोंडी भाषा में अगर कहना हो तो आप इसे वेहा, वेहा इस तरह से कह सकते हैं। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है मत बताओ या फिर मत बताइए, जिसे गोंडी भाषा में वहमा कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा अगला हिंदी का शब्द है खाइए या फिर खाओ, जिसे गोंडी भाषा में तिन कहा जाता है। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है मत खाओ या फिर मत खाइए, इसे अगर आपको गोंडी भाषा में कहना हो तो तिनमा, तिन मा इस तरह से कहा जाता है। अगला हिंदी का शब्द है इधर देख, जिसे गोंडी भाषा में हिक्के हुड़ा, हिक्के हुड़ा इस तरह से कहा जाता है। इसी तरह इधर मत देख, अगर आपको कहना हो गोंडी भाषा में इधर मत देख तो आप इसे हिक्के हुड़मा, हिक्के हुड़मा इस तरह से बोल सकते हैं। हमारा अगला हिंदी का शब्द है जा या फिर जाओ, जिसे गोंडी भाषा में हन कहा जाता है। ठीक इसी शब्द के विपरीत मत जाओ या फिर मत जा, इसे हमारी गोंडी भाषा में हनमा कहते हैं। साथियों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा अगला हिंदी का शब्द है मुझे दिखा। मुझे दिखा, जिसे गोंडी भाषा में नाकुन तोहा या फिर नाकुन हुड़हा इस तरह से कहा जाता है। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है मुझे मत दिखा, जिसे गोंडी भाषा में नाकुन तोहमा या फिर नाकुन हुड़ीहिमा इस तरह से कहा जाता है। हमारा अगला हिंदी का शब्द है भोजन पका या फिर खाना पका, जिसे गोंडी भाषा में गाटो अटा, गाटो अटा इस तरह से कहा जाता है। इसी तरह अगर आपको हिंदी में कहना हो कि भोजन मत पका, तो इस शब्द को गोंडी भाषा में गाटो अटमा इस तरह से कहा जाता है। हमारा अगला हिंदी का शब्द है सीख या फिर सीखो, जिसे गोंडी भाषा में करिया, करिया इस तरह से कहा जाता है। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है मत सीख, जिसे गोंडी भाषा में करीमा, करीमा इस तरह से कहा जाता है। साथियों, इस वीडियो में आपने जितने भी गोंडी भाषा के शब्द जाने या फिर सीखे, वो सारे एक वचन के लिए उपयोग किए जाते हैं। बहुवचन के लिए इनमें थोड़ा सा उच्चारण में परिवर्तन अलग होगा। इसी तरह स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के लिए भी अगर निश्चित तौर पर हम इन शब्दों का अनुवाद गोंडी भाषा में निकालते हैं तो वो भी परस्पर अलग होंगे, जो आपको अगले कुछ वीडियोस में सीखने को मिलेंगे। एक बार फिर से दोस्तों, सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए। साथ ही आप कमेंट करके अपने सुझाव और विचार मुझे बता सकते हैं। मिलता हूं आप सभी से नए वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार।